Audio Jungle.
हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हवा सिंह चहल, संपादक Aap Ka Sandesh. दोस्तों, विधानसभा के चुनाव संपन्न होने के बाद कल गिनती हो चुकी है। पूरी तस्वीर हरियाणा की जनता के सामने आ चुकी है। तो इसमें बीजेपी को जो पचहत्तर पार का नारा था और हमने 19 तारीख को एक वीडियो डाउन किया था, अपलोड करके भेजा था आपको कि बयासी जैसे हालात नज़र आ रहे हैं। दोस्तों, ठीक वही बयासी वाली स्थिति अब बनी है। हंग असेंबली बनी, लेकिन वही जुगाड़बाजी करके लगता है भाजपा सरकार बनाएगी, क्योंकि इस चुनाव में खास बात यह थी कि किसी भी सूरत में न ही तो मीडिया ने कभी सीटें कम दिखाने की कोशिश करी और न ही पार्टी का प्रचार पचहत्तर से नीचे आया। इसलिए प्रदेश की जनता इस भ्रम में रही कि सरकार तो इन्हीं की बननी है, इसलिए वोट इन्हें दे दो। और इसी कारण से कुछ मार्जिन वोटों के सहारे और बीजेपी दोबारा से सत्ता की तरफ अग्रसर हुई, क्योंकि अगर इतना प्रचार नहीं होता तो कुछ सीटें और इनके हाथ से निकल सकती थी। अब जोड़ तोड़ करके लगता है, क्योंकि अभय चौटाला और रणजीत सिंह और सिरसा में खास कर राजनीतिक गढ़ बन चुका है और सिरसा में ही मुझे लगता है कि दुष्यंत के जो अच्छे चांस आए थे अब की बार कांग्रेस के साथ, अगर वो चाहते तो अपना मैनिफेस्टो जो कि कांग्रेस और जेजेपी का लगभग मिलता जुलता है, उस घोषणा पत्र को अमली जामा पहुंचाने से पहले ही ये नेताएं मुझे नहीं लगता कि दुष्यंत को सरकार में हिस्सेदारी करने देंगे, क्योंकि इनका जो घोषणा पत्र है वो कांग्रेस का भी पाँच हजार वृद्धावस्था पेंशन का है, कर्जा माफी का है, लगभग वही पत्रकारों की भी सुविधाएं उसमें आएगी, किसानों की सुविधाएं भी आएगी, कर्मचारियों के लिए भी जो कुछ है लगभग कांग्रेस और जेजेपी का मिलता जुलता है। लेकिन भाजपा ने ऐसा कोई खास वायदा नहीं किया। हाँ, तीन हजार पेंशन की है, उसमें भी लगता है कहीं न कहीं पेंच रखा जाएगा, तीन हजार एकदम से ये नहीं करने वाले। तो मुझे लगता है कि इन सब बातों में अब भाजपा सरकार बनाने की ओर अग्रसर है। कुछ साथियों ने कमेंट भेजे हैं कि मीडिया पर भरोसा नहीं। हाँ, ये पक्की बात है, क्योंकि मीडिया पर भरोसा करोगे कैसे जब तिरासी तिरासी सीटें जो चैनल दिखाता है और उसकी आधी सीटें भी यहाँ नहीं आती हैं, तो ज़रूरी बात है फिर कैसे विश्वास किया जाएगा। तो दोस्तों, आज के हालात ये हैं, ये कोई नई बात नहीं है कि निर्दलियों के हाथ में ही सरकार की कमांड आई है। कई मर्तबा ऐसा हुआ है, जब से सड़सठ से हरियाणा में नए चुनाव शुरू हुए हैं, तब से ही इन निर्दलियों का सरकार में दबदबा रहा है। ये अलग चीज़ है कि किसी, जब भी कोई मेजोरिटी एक पार्टी की आई है तो सरकार की मुश्किलें नहीं बनी, आराम से सरकार बन गई और निर्दलीय अपने हिसाब से सरकार के साथ मिलकर काम करवाते रहे। लेकिन जब जब भी हंग असेंबली हुई है, त्रिशंकु विधानसभा बनी है और किसी एक पार्टी का या गठबंधन का बहुमत नहीं आया, तब तब निर्दलियों का अहम रोल रहा है। अब मैं कुछ बातें आपको याद दिलाऊं। आज़ाद उम्मीदवार उन्नीस सौ सतहत्तर में हालाँकि जनता पार्टी की लहर थी, लेकिन कुछ बागी खड़े हो गए, बाद में पार्टियों का समर्थन मिला। सात निर्दलीय विधायक चुने गए थे और बयासी में भी इसी तरह हालात हुए थे जो मैंने आपको बताया। त्रिशंकु विधानसभा बनी थी, इंडियन नेशनल कांग्रेस की छत्तीस सीटें थी, लोकदल की इकतीस सीट थी और उनके साथ भारतीय जनता पार्टी और जनता पार्टी का गठजोड़ था। छह बीजेपी और एक जनता पार्टी की सीट थी और सोलह उम्मीदवार चुनाव जीत कर आए थे। उनके ऊपर सारा दारमदार था। हालाँकि वो ज़्यादा चौधरी देवीलाल के समर्थक थे और जब चौधरी भजनलाल ने शपथ ली तो वो तेजा खेड़ा फार्म में इकट्ठे होकर लगभग एक महीने तक वहाँ बहुमत साबित न हो जाए, इसलिए वो तेजा खेड़ा फार्म में रहे और फिर चंडीगढ़ की बजाय दिल्ली में ओथ ली गई और दिल्ली में ही उनको दोबारा से बहुमत साबित करने के लिए मौका दिया गया। तो वहाँ से जब ब्रजमोहन लाल सरीखा सिंगला जैसे जो विधायक थे, वो किन कारणों से टूटकर और कैसे कैसे वो भगोड़े हुए थे, ये पूरे हरियाणा की जनता जानती है। वही बयासी वाले हालात आज भी नजर आते हैं। उस टाइम वो पाइपों के अंदर से गए थे, आज वो हेलीकॉप्टर के जरिए गए हैं। तो यही एक अहम रोल त्रिशंकु विधानसभा में होता है कि कौन किस पार्टी को और किस पाले में जाता है, ये देखने वाली बात होती है। इसी प्रकार सतासी में भी छह आज़ाद उम्मीदवार बने थे, हालाँकि भारी बहुमत से देवीलाल की सरकार बनी थी और भाजपा के साथ अलायंस था। इसी प्रकार इक्यानवे में भी पाँच आज़ाद उम्मीदवार बने और कुछ छोटी पार्टियों के जनता दल के तीन बने, बहुजन समाज पार्टी का एक बना, बीजेपी की कुल दो ही सीटें आई थी इक्यानवे में। और फिर छियानवे में चुनाव हुए तो दस आज़ाद उम्मीदवार छियानवे में बने थे। हालाँकि चौधरी बंसीलाल की जो पार्टी भाजपा से अलायंस में थी, वो भी निर्दलियों के सहारे ही सरकार बना पाई थी और 2000 में नब्बे सीटें थी और इनेलो की सैंतालीस सीटें पूरी आई थी, तो उनकी एक तरफा सरकार बनी। लेकिन 11 उस टाइम भी निर्दलीय विधायक बने थे जो बाद में सरकार के साथ मिलकर काम चलाते रहे। और फिर 2005 में भी 10 आज़ाद उम्मीदवार बने थे तो इस प्रकार से ये कोई नई बात नहीं है कि आज़ाद उम्मीदवारों ने कोई पहली बार अपना रोल अदा किया हो। ये हमेशा ही जीतते रहे हैं। कई अच्छे कद के नेता होते हैं, किन्हीं कारणों से पार्टी टिकट नहीं देती है तो वो बागी खड़े हो जाते हैं और जनता उन्हें चुनकर भेज देती है। तो इसी प्रकार से आप देखना है कि हरियाणा प्रदेश की जो सरकार है वो मनोहर लाल के नेतृत्व में बनती है या कोई अन्य किसी किस्म का कोई अड़ंगा लगता है इसके अंदर। लेकिन इसमें मुझे लगता है कि भाजपा सरकार बनाएगी, क्योंकि केंद्र में बीजेपी की मजबूत सरकार है और हरियाणा के अंदर सारी तिकड़मबाजियां लड़ाकर, क्योंकि निर्दलियों की संख्या ज़्यादा है और उनको किसी न किसी में चाहे वो दबाव डालें, चाहे किसी और लोभ दें या मंत्री बनाएं या किसी भी तरह से, या फिर यूं कहें कि दुष्यंत को सत्ता से बाहर रखने के लिए इन्हीं के कुछ आदमी उधर उनका समर्थन करके सरकार बनवा सकते हैं। तो इस किस्म से सरकार भाजपा की बनने जा रही है और कांग्रेस और <clears throat> जेजेपी का अलायंस अगर पहले समय रहते हो जाता और दोनों की बात होती तो शायद निर्दलीय इनके खेमे में आ सकते थे। जैसे कि सुना है दो निर्दलीय विधायकों ने तो समर्थन दे ही दिया, दो तीन और भी दे जाते तो स्थितियां बदल सकती थी। लेकिन अब लगता है भाजपा सरकार बना लेगी और जो ही बहुमत साबित होगा तब तक तो बहुत कुछ हो चुका होगा। तो दोस्तों, जो ही अगली जानकारी मिलेगी हम आपको अवगत करवाएंगे। Aap Ka Sandesh चैनल को सब्सक्राइब करें और कोई भी कमेंट आपका है तो सभ्य भाषा में कमेंट करें। एक दो बड़े अटपटे से आपके कमेंट आए हैं, वो पसंद नहीं हैं, क्योंकि इस किस्म की सभ्य भाषा में ही बात करनी चाहिए। हालांकि मैं तो कोई ऐसी बात भी नहीं कहता जो कि ज़्यादा दूर हो समीकरण से, फिर भी क्योंकि मैंने बयासी के हालात भी आपको बताए थे, वही स्थिति आज है, तो इसमें कोई दो राय नहीं। मैंने वीडियो अपलोड आज से एक हफ्ता पहले किया था, उसको आप देख सकते हो। अगर उसमें मासा भर भी फर्क है तो मैं मान जाऊंगा, लेकिन आपने जो कमेंट किया एक दो ने, वो किसी और किसी के उस पर किया होगा, और मैं ना ही तो बिकाऊ मीडिया में हूँ और ना ही अनाप शनाप इसमें बातें करता हूँ। इन सब बातों के साथ नमस्कार, जय हिंद।